बलो गणेशी भगवानी कीजे, शिव जी भगवानी कीजे, मापार्वती कीजे, किसी नगर में एक साहुकार रहता था, जिसके घर में धन की कमी नहीं थी, लेकिन उसे संतान सुख प्राप्त नहीं हुआ, जिस कारण वे पहुत परिशान रहता था, पुत्र प्राप्ती की इच्छा से वेह हर सोंवार व्रत भी रखता था और पूरिश रधा के साथ शिव मंदिर जाकर भगवान शिव और माता पार्वती जी का ध्यान करता था अरात्ना करता था उसकी भक्ती भाव से मापार्वती प्रस्न हो गई और भगवान शिव से उस साहुकार की मनोरत पूर्ण करने का आगरह करने लगी पार्वती जी की इच्छा सुनकर भगवान शिव ने कहा कि हे पार्वती इस संसार में हर प्राणी को उसकी कर्मों का फल मिलता है और जिसके भाग्य में जो है उसे वेह भोगना भी पड़ता है लेकिन पार्वती जी ने साहुकार की भक्ती का मान रखने के लिए उसकी मनोकामना पूर्ण करने के लिए कहा माता पार्वती के आगरहे पर शिव जी ने साहुकार को पुत्र प्राप्ति का वर्दान दे दिया लेकिन साथ ही यह भी कहा कि इस बालक की उम्र केवल बारह वर्षी होगी माता पार्वती और भगवान शिव की बाचीत सुन रहा था साहुकार जिसे सुनकर ना तो उसे कोई खुशी हुई ना ही कोई दुख हुआ वे पहले की तरह ही शिव पार्वती की पूजा करता रहा कुछ समय बाद साहुकार को पुत्र की प्राप्ति हुई घर में बहुत अधी खुशिया मनाई गई उस्सव मनाई गई उसकी पत्नी भी बहुत खुश थी लेकिन साहुकार को तो सच्चाई का मालम था कि उसका जो पुत्र है वे अलपायू है इसलिए साहुकार अधीक प्रसन ना हुआ वे मन ही मन बहुत दुखी था अवे पुत्र धीरे धीरे बड़ा होने लगा अब जब उसका पुत्र ग्यारा वर्ष का हुआ तो उसने अपने पुत्र को काशी पढ़ने के लिए भेजने का सोचा साहुकार ने पुत्र के मामा को बुलाया और उसे बहुत सारा धन दिया और कहा कि तुम इस बालक को काशी विद्याप्राप्त करने के लिए ले जाओ और मार्ग में यग्य कराते जाना भ्रामनों को और भूकों को भोजन कराना दक्षिना देना किसी चीच की कमी ना रखना दोनों मामा भांजे अब वहां से काशी के लिए निकल गए रास्ते में वो यग्य कराते और भ्रामनों को दान दक्षिना देते हुए काशी की तरफ चल पड़े रास्ते में एक नगर पड़ा जहां नगर के राजा की कन्या का विवाहा था लेकिन जिस राजकुमार से उसका विवाह होने वाला था वह एक आँख से काना था जिसके जानकारी लड़की और उसके घरवालों को नहीं थी राजकुमार के पिता ने अपने पुत्र के काना होने की बात को छुपाने के लिए एक चाल चली साहुकार के पुत्र को देखकर उसने सोचा कि क्यों ना इस लड़के को ही दुलहा बनाकर राजकुमारी से विवाह करा दिया जाए विवाह के बाद इसको धन देकर विदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपनी नगर ले जाऊंगा उसने लड़के को दुलहे के वस्र पहना कर राजकुमारी से उसका विवाह करा दिया लेकिन साहुकार का पुत्र तो इमानदार था उसने मोका पाकर राजकुमारी की चुन्डरी पर लिख दिया कि तुम्हारा विवाह तो मेरे साथ हुआ है लेकिन जिस राजकुमार के साथ तुम्हें बीजा जाएगा वह एक आख से काना है मैं काशी पढ़ने जा रहा हूँ राजकुमारी ने जब चुन्डी पर अपनी यह बात लिखी देखी तो उसने अपने माता पिता को बताई राजा ने अपनी पुत्री को विदा करने से इंकार कर दिया दूसरी और साहुकार का लड़का और उसका मामा काशी पहुचे वहाँ जाकर उनोंने यग्य प्रहरंब कर दिया जिस दिन लड़के की आयो बारा साल की हुई उस दिन यग्य रखा गया ब्रहामनों को भोजन कराया गया दीन दुखियों को भोजन कराया गया दक्षना दी गई लड़के ने अब अपने मापा से कहा कि मामा मुझे अपनी तबेद कुछ ठीक नहीं लग रही है मामा ने कहा ठीक है तू मंदर जाकर सो जाओ शिवजी के वर्दान नुसार कुछ ही देर में उस बालक के प्राण निकल गए मृत भांजे को देख उसके मामा ने विलाप शुरू कर दिया सैयोगवश उससी समय शिवजी और माता पारवती उधर से जा रहे थे पारवती ने भगवान से कहा स्वामे मुझे इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहे हैं आप इस व्यक्ति के कष्ट को दूर करेए जब शिवजी मृत बालक के समीब गए तो वह बोले कि यह तो उसी सहुकार का पुत्र है जिसे मैंने बारा भर्ष की आयू का ही वर्दान दिया था अब इसकी आयू पूरी हो चुकी है लेकिन मातर भाव से विभोर माता पारवती ने कहा कि हे महादेव आप इस बालक को और आयू देने के किरपा करे अन्यता इसकी तो माता पिता इसके वियोग में तड़प तड़प कर मर जाएंगे माता पारवती के आग्रहे पर भगवान शिव ने उस लड़के को जीवित होने का वर्दान दे दिया उसे प्रान दान दे दिये शिव जी के किरपा से वह लड़का जिविद हो गया उधर साहुकार ने अपनी पत्नी को सारी सच्चाई बता दी कि हमारा बेटा अलपायू का है सिफ बारा वर्ष तक की ही उसकी आयू है इसलिए मैंने उसको उसके मामा के साथ पढ़ने के लिए भेज दिया क्योंकि हम तो अपने बेटे को यहां मरते हुए नहीं देख सकते थे उधर दोनों माता पिता भी अब विलाप करने लगे शिक्षा समाप्त करके अब लड़का वापस अपने मामा के साथ नगर की ओर चल दिया चलते चलते दोनों उसी नगर में पहुँचे जहां उसका विवाहा हुआ उस नगर में उन्होंने यग्ये खा योजन किया उस लड़के की ससुर ने अब उस लड़के को पहचान लिया और मेहल में ले जाकर उसकी खातेदारी की और अपनी पुत्री को उसके साथ विदा कर दिया अब दोनों मामा भांजे और उसकी पतनी तीनों ही नगर के लिए निकल गए इधर साहुकार और उसकी पतनी भूके प्यासे रहकर अपने बेटे की आने की प्रतिक्षा कर रहे थे दोनों ने प्रण लिया था कि यदि उन्हें बेटे की मिर्थ्यू का समाचार मिला तो वे अपने शरीर त्याग देंगे परन्तु जैसे ही उन्हें अपने बेटे के जीवित होने की बात पता चली वह बेहद ही परसन हो गए उसी रात भगवान शिव ने व्यपारी के सपने में आकर कहा मैं तेरी सुमवार के वरत करने और वरत कथा सुनने से प्रसन होकर तेरी पुत्र को लंबी आयो प्रदान कर रहा हूँ अब उस लड़के के माता पिता ये खुशी कर ठिकाना ना रहा क्योंकि अब उसके घर में पुत्र और पुत्रवदू दोनों हो गए थे और पुत्र को भी लंबी आयो प्राप्त हो गए थी तो इस तरह जो भी कोई सावन सोंबार का वरत सचे मन से करता है उसकी सभी मनोकामनाई पूर्ण होती है तो बोलो शिवजी भगवान ने कीजै मापारवती कीजै तो फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक शियर और सब्सक्राइब कीजिए बोलो हर हर महादेव जय शिवशंकर